Hello everyone, Learnaculous Classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं JCERT English की बुक class 6 की। इसके unit 1B the skylark poem को हम लोग इसके क्वेश्चन आंसर को देखेंगे, ठीक है, जो कि आपके पेज नंबर 15 में दी हुई है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके क्वेश्चन आंसर ए को देखने जा रहे हैं, जो कि एक्सप्लोर the poem है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें पहला है आंसर the following question. इसमें पहला क्वेश्चन है What is a skylark? Skylark क्या है, ठीक है। इसका आंसर है it is a small bird found in Europe, Asia and in the mountains of North Africa. कहता है कि skylark क्या है, एक बर्ड है, एक पक्षी है, जो कि कहाँ पाया जाता है, यूरोप महादेश में पाया जाता है, एशिया महादेश में भी पाया जाता है और नॉर्थ अमेरिका के माउंटेनी, माउंटेन जो एरिया है, पर्वतीय जो क्षेत्र है, उसमें पाया जाता है, ठीक है। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है आपका what does the poetess mean by the line. यहाँ पे एक लाइन दिया हुआ है, इसमें poetess जो हैं, इनकी जो कवित्री हैं, वो क्या कहना चाहती हैं। A skylark hang between the two, ये Stanza 1 में दिया हुआ है ये लाइन। कौन सा लाइन है, a skylark hang between the two, इसका क्या मीनिंग है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आंसर। इसका आंसर है a skylark hang between the two means the skylark is between the earth and the sky. कहता है कि skylark किसके किसके बीच है, अर्थ के बीच है और स्काई के बीच है, यानी कि ये जो पृथ्वी है और आसमान है उसके बीच क्या कौन जो है हैंग है, कौन लटका हुआ है, skylark पक्षी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है what is being described as a stage in the poem stanza 2। कहता है कि आपके जो poem है उस poem के Stanza 2 में एक वर्ड है अ stage, ठीक है। अ stage इसका क्या यहाँ पे मीनिंग है, किसको डिस्क्राइब करता है, किसका वर्णन करता है। इसका आंसर है a stage is being described as the sky in the poem. ये जो अ stage है, stage किसको कहा गया है, स्काई को कहा गया है, यानी कि आसमान को कहा गया है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। Next question, question number fourth है what can the poetess see on either side of her. कहता है कि poetess जो है वो अपने अगल बगल में, अपने चारों ओर वो क्या देखती है। इसका आंसर है the poetess sees cornfield on either side of her. जब वो अपने अगल बगल में देखती है तो उसे क्या दिखाई देता है, कॉर्नफील्ड दिखाई देता है। जनरली हम लोग कॉर्न किसको कहते हैं, मकई को कहते हैं, ठीक है। तो मकई का जो फील्ड होता है, जहाँ पे मकई बहुत सारा लगा हुआ होता है, उसे वो दिखाई देता है, ठीक। चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है एक्सप्लोर the poem. इसमें जो है आपका क्वेश्चन है वो है टिक the correct option, यानी कि ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें कौन सा सही है क्वेश्चन का, कौन सा आंसर सही है उसको टिक करना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है the line a singing speck above the corn means. कहता है कि एक लाइन है poem में, कौन सा लाइन है, a singing speck above the corn, इसका क्या अर्थ है, ठीक है। चलिए इसके ऑप्शंस को देखते हैं।
Like a dot in the sky, इसका option ए जो है कहता है कि स्काई में एक डॉट है इसका अर्थ, या फिर option बी है like a dot on the corn stalk, यानी कि जो कॉर्न स्टॉक एक तरह से कहते हैं जो आ, देखते होंगे मकई में जनरली डंठल टाइप का होता है ना, उसको स्टॉक कहा जाता है, ठीक है। तो जो कॉर्न स्टॉक है यानी कि कॉर्न का जो फील्ड है उसमें जो है एक डॉट के समान, तो singing speck above the corn मतलब गाता हुआ कुछ जो है दिख रहा है एक डॉट के समान, वो क्या दिख रहा है, तो इसका आंसर होगा like a dot on the corn stalk, यानी कि कॉर्न का जो फील्ड है उसमें एक डॉट के तरह दिख रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The line while swift the sunny moment slid indicates, कहता है कि एक लाइन है Poem में while the swift while swift the sunny moment slid, इसका क्या जो है वो क्या इंडिकेट करता है, वो क्या दिखाता है। इसके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है the skylark is moving away, skylark जो है वहाँ पे क्या हो रहा है, इधर उधर घूम रहा है। या फिर दूसरा ऑप्शन है the sun is setting, सूर्य डूबता जा रहा है। तो इसका option नंबर बी सही है, the sun is setting. ये जो लाइन है while swift the sunny moment slid, इसका क्या अर्थ है कि सन क्या हो रहा है, सेट्स हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है third question, the words tender green suggest which season, कहता है कि एक वर्ड है Poem में tender green, इसका क्या आखिर वो कौन सा सीजन को दिखाता है tender green, ठीक है। इसके ऑप्शंस हैं, पहला है Winter season और दूसरा है Spring season. तो tender green जनरली जो होता है वो कब होता है, Spring season में होता है, ठीक है। तो इसका option नंबर बी सही है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट जो है आपका बी है Word power. अब क्या करना है, इसमें Word power देखना है इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें दिया हुआ है choose the correct words to complete the summary of the poem. इसमें क्या करना है कि वर्ड्स के सहारे Poem के समरी को निकालना है, उसके सारांश को निकालना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कहता है the poetess describes how, इसमें तीन वर्ड्स दिए हुए हैं, content, sad, lonely. She feels as she walks through a corn field, यानी कि poetess describe करती है कि कैसे वह जो है क्या फील करती है आखिर poetess जब वो कॉर्न फील्ड में घूमती है, जब वो इधर उधर टहलती है तो कैसा फील करती है, तो लोनली फील करती है। तो इसका क्या जो है आंसर होगा, पहला लोनली, ठीक है। दूसरा जो है, दूसरा है she feels as she walks through a cornfield. Second है as she walks along she sees a skylark, इसमें तीन हैं, flying away from the cornfield, flying in the sky and falling towards her. जब वो कॉर्नफील्ड की तरफ जो है वो वॉक करते हुए जाती है तब शी सीज अ skylark, वह क्या करती है, एक skylark को देखती है, कैसा, तो फ्लाइंग इन the sky, वो देखती है कि skylark क्या हो रहा है, वो कहाँ पे उड़ रहा है, आसमान में उड़ रहा है, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा answer, flying in the sky, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
It it sings as it flies, वह जो है गाता हुआ ऐसा उड़ रहा है मानो, ठीक है, वो क्या हो रहा है, लोअर या हाइयर, मतलब उसका स्वर जो है वो लोअर हो रहा है या फिर हाइयर जा रहा है, तो मानो उसका स्वर क्या हो रहा है, लोअर हो रहा है, तो इसका आंसर क्या होगा, लोअर, ठीक है। नेक्स्ट है बिलो इट बटरफ्लाइज डैश, इसमें तीन है, sweet quietly, move slowly, move quickly. कहता है कि जो skylark पक्षी है उसके नीचे बटरफ्लाई कैसे उड़ती हुई जाती है, तो मूव क्विकली, वहाँ तेजी से जो है वो उड़ते हुए जाती है, तो इसका क्या आंसर होगा, मूव क्विकली होगा, ठीक है। इन द कॉर्नफील्ड, कहाँ पे, कॉर्नफील्ड में, ठीक। नेक्स्ट है the poetess knows that the skylark's nest is, यहाँ पे poetess को पता है, कवित्री को पता है कि जो skylark का नेस्ट है यानी कि उसका जो घोंसला है वो क्या है, वो दिखता है, विजिबल है कॉर्नफील्ड में, या फिर हिडन है, छुपा हुआ है, या फिर फार अवे फ्रॉम, या फिर उससे दूर है। तो poetess को पता है, कवित्री को पता है कि वो क्या है, हिडन इन है, यानी कि जो skylark का जो नेस्ट है यानी कि उसका जो घोंसला है वो क्या है, छुपा हुआ है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, हिडन इन। फिर है सी डैश, यहाँ पे है नोटिसेस, इमेजिन्स, नोज, वह जो है नोटिस करती है या फिर कल्पना करती है या फिर जानती है that its companion is also listening somewhere in the cornfield. वह जो है ऐसा कल्पना करती है, यानी कि यहाँ क्या होगा आंसर में, इमेजिन्स, ठीक है। वह ऐसा कल्पना करती है कि उनका जो कंपेनियन है यानी कि वह जो है साथ में वहाँ पे जो घूम रही है, कहीं ना कहीं उसका जो है वो क्या कर रहा है, उसको कॉर्नफील्ड का जो कॉर्नफील्ड है यानी कि मकई का जो खेत है वो उसको सुन रहा है, ठीक है। चलिए तो इसको हम लोगों ने कंप्लीट किया। अब नेक्स्ट देखते हैं, Word पावर में ही आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है match the words that go together in the poem. कहता है कि यहाँ पे क्या दिया हुआ है, कुछ कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, आपको मैच करना है जो कि पोएम में आपको लगे कि इसके साथ ये वर्ड जाएगा, मैच करेगा अच्छे से, ठीक है। चलिए तो वर्ड्स देखते हैं। आपका वर्ड्स है million, sunny, singing, white and gay. ये कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, आपको किसके साथ ये मैच करेगा वो मैच करना है, ठीक है। तो इस इधर कुछ वर्ड हैं skylark, butterflies, accord, stalk and moments. ये सारे वर्ड से कौन किस किससे जो है अच्छे तरीके से मैच करेगा उसको आप मैच कराना है आपको, ठीक है। तो मिलियन क्या था, मिलियन ऑफ स्टॉक्स था, तो मिलियन किससे मैच करेगा, स्टॉक्स से, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, सनी। सनी क्या था, सनी मोमेंट्स था, ठीक है। कैसा वहाँ का मोमेंट्स था, सनी मोमेंट्स था, तो सनी किससे मैच करेगा, मोमेंट्स थे। नेक्स्ट है सिंगिंग। सिंगिंग जो है कौन गा रहा था यहाँ पे, ठीक है, तो skylark गा रही थी चिड़िया, तो सिंगिंग किससे मैच करेगा, skylark से। नेक्स्ट है वाइट। वाइट क्या था, सफ़ेद रंग के क्या थे, तो वाइट बटरफ्लाइज थे। वाइट किससे मैच करेगा, बटरफ्लाइज से। एंड लास्ट वन जो है आपका गे। गे का मीनिंग एक तरह से कह सकते हैं हैप्पी होता है, ठीक है। तो गे इंसान हैप्पी कब होता है? जब किसी की सहमति हो, ठीक है। तो गे किससे मैच करेगा? एकॉर्ड से, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों ने match of the following complete किया, सारे क्वेश्चन आंसर्स को भी कंप्लीट किया। उम्मीद है आपको अब सबको समझ में आया होगा। आप लोग इसको वीडियो को पॉज करके लिखिएगा अच्छे से, ठीक है। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।